महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के बेटे ऋषिकेश देशमुख को शुक्रवार को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए अपने दफ्तर तलब किया था, लेकिन ऋषिकेश देशमुख शुक्रवार को ईडी के सामने पेश नहीं हो पाए। कयास लगाए जा रहे हैं कि ऋषिकेश ईडी से सात दिन का समय मांग सकते हैं।
दरअसल ईडी ने देशमुख के बेटे को पूछताछ के लिए तलब किया था। उनसे मनी लॉन्ड्रिंग मामले से जुड़े सवाल जवाब किए जाने। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग मामले में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की गिरफ्तारी के बाद ईडी ने गुरुवार को मुंबई के सरकारी जेजे अस्पताल में उनका हेल्थ चेकअप कराया। हेल्थ चेकअप की रिपोर्ट के अनुसार देशमुख का स्वास्थ्य ठीक है। उन्हें ईडी ने सोमवार देर रात गिरफ्तार किया था। उनसे मनी लॉन्ड्रिंग मामले को लेकर पूछताछ की जा रही है। इकहत्तर साल के राकंपा नेता देशमुख को गुरुवार को दोपहर करीब 12 बजे ईडी दफ्तर से दक्षिण मुंबई स्थित जेजे अस्पताल ले जाया गया था। दोपहर साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक उनका परीक्षण किया गया। इसके बाद उन्हें फिर ईडी के दफ्तर ले जाया गया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवा, BCN news, nagpur.